गाइस, अगर इस वीडियो को आप स्किप करेंगे ना तो बहुत बड़ी गलती करने वाले हैं। जी हाँ गाइस, आज मैं बनाऊंगी matar mushroom जो कि इतना बढ़िया होटल से भी बन के तैयार होगा और ये इतनी इजी है और इतनी टेस्टी कि सच में चिकन मटन सब खाना भूल जाएंगे। बस एक बार मेरे तरीके से बनाना, बहुत इजी और हेल्दी तरीके से मैं बनाऊंगी कम तेल मसाले में। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक पाव जो आती है डिब्बे वाली, हमने mushroom ले लिया है। mushroom एकदम फ्रेश लेना है, ताज़ा लेना है ताकि इसका टेस्ट बढ़िया हो। और उसके बाद इसको एक बाउल में निकाल के इसको हम अच्छे से तीन से चार से पानी से धुलेंगे। इससे क्या होगा, जो हमारे मतलब mushroom का जो कड़ होगा, गंदगी होगा, वो साफ़ हो जाएगा। और जो अंदर का जो डंठल वाला जो पार्ट है ना नीचे का, वो थोड़ा-थोड़ा कट कर देंगे क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा गंदगी होती है, तो उसको हमें काट के अलग कर देना है। और उसके बाद इसको तीन से चार पानी से बहुत बढ़िया से साफ़ कर लेना है। अब क्या करेंगे, mushroom को यहाँ पे दो भागों में काटेंगे क्योंकि जो है बहुत जल्दी ये गल जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, इसलिए इसको बड़े-बड़े चंक्स में काटें। और अब क्या करेंगे, इसको बाउल में उसी वापस में निकाल लेंगे। और बहुत ही सीक्रेट मसालों के साथ बनाऊंगी जो नॉर्मली आप लोग घर में रखते हो मसाला। यहाँ पे एक चम्मच बेसन डालेंगे, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हमने यहाँ पे धनिया पाउडर और साथ में हमारे पास एक कप यानी कि आधा कप ये मटर रहा होगा तो वो मटर भी मैंने डाल दिया है। और अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन डालने का एक फ़ायदा ये होता है कि जो आपका mushroom होता है ना, वो बहुत ही गाढ़ा बनता है। और इसको हम जब तक पाँच मिनट के लिए रख देंगे। और यहाँ पे हम जो है प्याज और टमाटर तैयार करेंगे। तो प्याज यहाँ पे हमने मीडियम साइज़ दो लिया है। प्याज को हम काट लेंगे और इसको हम चॉप कर लेंगे, या फिर आप ना फाइन सा मतलब इसको काट लीजिए या फिर इस तरह से चॉप कर लीजिए। ग्राइंड बिल्कुल भी मत करना क्योंकि उसका जो टेस्ट होता है ना बहुत ही अलग आता है। तो यहाँ पे हमने चॉप कर लिया है प्याज को इस तरह से छोटे-छोटे महीन। और हाँ, आप लोग मेरी वीडियो को कहाँ कहाँ से देखते हो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर कर दिया करिए। मैं ऊब गई हूँ सच में, वीडियो बनाकर ऊब गई हूँ। इतनी अच्छी recipe आप लोग नहीं देखते हो ना तो समझ लो बहुत गलत काम करते हो। यहाँ पे हम कुकर में बनाएंगे झटपट, सिर्फ एक सीटी में। तो हमने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाला है यानी कि तेल राइस ब्रेन, और उसके बाद आधा चम्मच जीरा, एक सूखी मिर्च, तेज़ पत्ता और दो चार लौंग और थोड़ा सा हमने यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा।
डाल दिया है। और जब एकदम बढ़िया तड़का चटक जाए ना, जल्दबाजी नहीं करना है, तब उसके बाद प्याज डाल देना है और प्याज को धीमे आंच पे भुनना है। और यहाँ पे एक मीडियम साइज़ टमाटर लिया है, ना बहुत छोटा है ना बहुत बड़ा, एक मीडियम साइज़ का लिया है। इससे हमारी ग्रेवी बढ़िया फर्स्ट क्लास बनेगी। यहाँ पे हमने दो चार लहसुन ले लिया है, अदरक ले लिया है। इसको चॉप नहीं करना है, इसको आपको ना कूटना है खलबट्टे में। ऐसे से क्या होगा ना, जो सील पे कूटा हुआ सामान होता है ना, बहुत ही टेस्टी गजब बनती है, एकदम चिकन जैसे। और जब प्याज एकदम ब्राउन हो जाए तो यहाँ पे हमने डाल दिया लहसुन अदरक कूटा हुआ। अब इसको हम एक से दो मिनट तक भूनेंगे और जब भुन जाए तो यहाँ पे हम डाल देंगे टमाटर। तो बस थोड़ा सा ये भुनने के ऊपर है और सामान की ज़रूरत नहीं है कि बहुत ज़्यादा आपके पास सामान हो तभी आप डाल के बनाएं। ये इतने ही सामानों से आपका इतना बेस्ट सब्जी बनेगा, सच में आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे। हमने यहाँ पे थोड़ी सी देगी मिर्च डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच हमने काली मिर्च डाल दिया है और थोड़ा सा हम हाँ स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और थोड़ा सा हमने क्या डाला याद नहीं आ रहा, शायद आमचूर पाउडर डाल दिया है। और उसके बाद इसको तीन से चार मिनट तक प्याज और टमाटर को एकदम चटनी बना लेंगे, यानी कि एकदम अच्छे से भून लेंगे। जब अच्छे से भुन जाएगा ना तब हम मशरूम को डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन से चार मिनट हो गया है। अब हमने मशरूम और जो हमने मैरिनेट किया था वो डाल देंगे। हाँ, एक चीज़ आप कर सकते हो, अगर टमाटर नहीं डालना पसंद करते हो ना तो यहाँ पे दो चम्मच क्या बोलते हैं दही डाल के इसको जो है मैरिनेट कर लेना, उससे भी बहुत ही गजब का टेस्ट आता है। मैंने matar mushroom का ना बहुत सारी वीडियो शेयर किया है, आप लोग देखते ही नहीं हो। और उसके बाद इसमें हम जब भून लेंगे, भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है गाइस, अगर ज़्यादा पानी डाल देंगे ना तो matar mushroom पानी वैसे ही छोड़ता है और पतला हो जाएगा। हाँ, अगर आपको चावल से खाना है तो पतला बना सकते हो। और बस एक सीटी आने तक आप उसको लगा दीजिए। जब एक सीटी आ जाए ना तो समझ जाइए आपका ये matar mushroom बनके तैयार है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब ऊपर से हम डाल देंगे हरी धनिया, नहीं भी होगा चलेगा, आप इसकी जगह पे हरी धनिया की जगह पे ना कसूरी मेथी क्रश करके डाल दीजिए। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला। और ये देखिए इतनी गाढ़ी इतनी अच्छी खुशबू आ रही, सच में आप छोड़ देंगे चिकन खाना जब एक बार matar mushroom इस तरीके से बनाएंगे। और ये ना रोटी से, नान रोटी से, पराठा से।
इतनी गजब की लगती है और ये दाल चावल के साथ तो वाओ, इतना गजब का लगता है। एक बार मेरे तरीके से बनाना गाइस, सच में अगर आपको पसंद ना आए तो कमेंट भी करना, मैं हर कमेंट का रिप्लाई दूंगी। और recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दिया करो, न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना और recipe को शेयर करना ना भूलें। मिलती हूँ ऐसे नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए thank you for watching, bye bye, take care.